हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? शुरू करते हैं आज के इस video को। दोस्तों, एक सवाल मेरे मन में आया था कि ये जो हावड़ा स्टेशन है इसको Terminal क्यों नहीं कहते, जैसे हावड़ा टर्मिनस क्यों नहीं कहते, छत्रपति शिवाजी महाराजा टर्मिनस है, ऐसे क्यों नहीं बोला जाता, क्या कारण हो सकता है ऐसा? एंड जब पता चला तो मज़ा आ गया जान करके। आइए शुरू करते हैं आज की इस video को और बताता हूँ आपको कि क्यों रेलवेज़ ने हावड़ा स्टेशन के नाम के आगे टर्मिनस नहीं लगा रखा, जबकि वो एक्चुअली में एक Terminal स्टेशन है। अच्छा, इंट्रो रोल करने की बजाय आप एक काम करो, नीचे एक लाल रंग का बटन होगा <laughs> उसको जरा मुक्का मार के ग्रे कलर का कर दो, ताकि रीज़न बताने में ना मुझे भी बड़ा थोड़ा सा मज़ा आए। तो बेसिक से स्टार्ट करते हैं। हमें इतना पता है कि जो रेलवे के नॉर्मल नियम हैं उनके अंदर ये लिखा है कि अगर किसी रेलवे स्टेशन से लाइनें आगे की तरफ नहीं जा रही, ठीक है, मतलब वहाँ पे एक डेड एंड आता है और वहाँ पे लाइनें ख़त्म हो जाती है, तो उस स्टेशन को एक Terminal स्टेशन कह सकते हैं हम, ठीक है। और हावड़ा इस कंडीशन को फुलफिल कर देता है क्योंकि वहाँ से लाइनें एक तरह से एंटर तो करती हैं बट आगे कहीं नहीं जाती, डेड एंड पॉइंट आ जाता है। जिनको नहीं पता उनके लिए बता रहा हूँ। बट इसके बाद एक और कंडीशन आती है कि रेलवे का एक और नियम है कि अगर किसी स्टेशन से लाइनें निकलती हैं और वहाँ से दो या उससे ज़्यादा रास्ते निकल जाते हैं तो ऐसे में उसको जंक्शन कहा जाता है, ठीक है। ऐसे कई सारे स्टेशन हैं भारतीय रेलवे में जिनके नाम के आगे जंक्शन लगाया जाता है। और खुशकिस्मती से हमारा जो Howrah Railway Station है वो इस कंडीशन को भी फुलफिल कर देता है। देखिए, Howrah Railway Station से दो लाइन निकलती हैं, एक निकल जाती है लिलुआ की तरफ को, मतलब कि आप कह सकते हो दिल्ली हावड़ा की जो लाइन है वो मेन लाइन, और दूसरी लाइन निकलती है संतरागच्छी की तरफ, मतलब हावड़ा टिक-, टिकियापारा संतरागच्छी होते हुए वो आगे भुवनेश्वर की तरफ को निकल जाती है, तो वो जंक्शन भी बन जाता है। पर इन सब के पीछे ना एक हिस्टोरिकल कारण है कि इसके नाम के आगे Terminal क्यों नहीं लगा रहे या जंक्शन क्यों नहीं लगा रहे। बट उससे पहले मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा आपको। अगर आप गूगल मैप पे जा कर के देखेंगे ना, अगर आप गूगल मैप सर्च करते हैं और वहाँ पे हावड़ा की, हावड़ा स्टेशन की लोकेशन देखेंगे तो वहाँ पे आपको आज भी वो हावड़ा जंक्शन ही बताएगा, because पहले इसको हावड़ा जंक्शन ही कहा जाता था और वहाँ के काफ़ी सारे लोकल लोग इसको जंक्शन स्टेशन के नाम से जानते हैं। अगर आप कोई, कोई पुराना कोलकाता का देख रहा होगा तो उसको पता होगा कि इसको जंक्शन स्टेशन भी कहा जाता था, क्यों कहा जाता था। देखिए, 1847 की बात है जब ईस्ट इंडिया रेलवे कंपनी और साथ में great western Bengal railway company यानी कि जी डब्ल्यू बी आर सी, इन दोनों कंपनियों को मर्ज करके eastern, uh, east India railway company बना दी थी, ई I R बना दिया गया था। और इसने स्टार्टिंग में वहाँ पे दो रेलवे स्टेशन का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट किया, दो स्टेशन, सबसे पहला हावड़ा और दूसरा हुगली, ठीक है। ये उस वक्त की बात कर रहा हूँ मैं जब हावड़ा ब्रिज नाम की कोई चीज़ नहीं थी। हावड़ा ब्रिज को दोस्तों जो है 1935 में बनाया गया था। जब ईस्ट इंडिया रेलवे कंपनी ने ये दो रेलवे स्टेशन बना दिए थे तो लोगों को हुगली से हावड़ा जाने में बड़ी प्रॉब्लम होती थी। प्रॉब्लम कैसे होती थी? एक ही रास्ता था जाने का, वो है वाटरवेज, हुगली नदी को नाव से पार करके वहाँ जाना। तो एक तरीके से यहाँ से वहाँ और वहाँ से यहाँ जाने के लिए कनेक्टिंग एरिया बन गया था, क्योंकि इस स्टेशन पे रेलवेज और वाटरवेज आकर के मिलते थे, तो लोगों ने इसको प्रीडोमिनेंटली जंक्शन बोलना स्टार्ट कर दिया और इस तरीके से इसका नाम जंक्शन पड़ गया। और हिस्ट्री को प्रिजर्व करने के लिए रेलवेज ने इसका नाम जो है टर्मिनस नहीं करा, वो नाम आज भी वैसे it is as it is Howrah junction ही चलता आ रहा है और रेलवेज के अंदर उसका नाम हावड़ा ही है। बस ये इसकी जो है कहानी है कि ऐसा कभी बदलाव क्यों नहीं किया गया। तो फिलहाल इस video में इतना रखते हैं। मिल-, मैं मिलता हूँ आपसे बहुत जल्द एक और video में। उम्मीद करता हूँ video आपको अच्छी लगी होगी। अगर इसके अंदर आप कुछ भी ऐड करना चाहते हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता सकते हैं। एंड हाँ भाई, मुझे भी मज़ा आएगा कुछ नए फैक्ट्स जान करके आप लोगों से भी, ठीक है। तो चैनल सब्सक्राइब कर दिया होगा जैसे कि मैंने video के शुरू में बताया था। शब्बा खैर, good night, love you all, bye bye.